इंदौर, मध्य प्रदेश में जन्मे Bendre का एकाकीपन, गरीबी, सामाजिक विलगाव और प्रांतीयवाद के चक्रव्यूह से में होने के पर भी अडिग विश्वास के कारण कला क्षेत्र में एक उच्च मुकाम पर प्राप्त किया। बाल्यावस्था में चेतक के प्रकोप से आपकी एक आंख दृष्टिहीन हो गई। इससे आप अनेक बार नींद और भोजन भी नहीं ले सके, किंतु आपके जीवन में कला के प्रति प्रेम सर्वोपरि रहा। 1945 ईस्वी में Bendre ने आवासी कलाकार के रूप में शांति निकेतन प्रवास किया, जहां कल्पना, सृजन और चिंतन का लाभ मिला। उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में आप छह माह के लिए अमेरिका, लंदन गए, जहां अनेक संग्रहालयों में प्रसिद्ध कलाकारों की कृतियां देखी, ग्राफिक, सेरेमिक कार्यशालाओं में भाग लिया। उन्नीस सौ पचास ईस्वी में आप ललित कला संकाय महाराज सयाजीराव विश्वविद्यालय के विभागाध्यक्ष चित्रपट पर नियुक्त हुए। 59 से 66 में इन्होंने काम किया, ललित कला संकाय के डीन रहे। यहीं रहकर आपने छात्रों को संस्कृति के स्वरूप को समझने और अपने कलात्मक व्यक्तित्व से आत्मसात करने को प्रेरित किया। उन्होंने एक सुयोग्य शिक्षक के मार्ग निर्देशक की सफल भूमिका निभाई। ज्योति भट्ट, त्रिलोक कौल, शांति दवे, जी आर संतोष, रतन परिमू, गुलाम मोहम्मद शेख आदि आपके प्रमुख शिष्य हैं। आपने चीन, जापान, चेकोस्लोवाकिया, टोरंटो, युगोस्लाविया, पोलैंड आदि देशों की यात्राएं भी की। उन्नीस सौ उनसत्तर ईस्वी में भारत सरकार द्वारा आपको पद्मश्री से विभूषित किया गया। उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में राष्ट्रीय ललित कला अकादमी के फेलो चुने गए। इंदिरा कला संगीत विश्वविद्यालय खैरागढ़ से डीलिट की उपाधि तथा शांति निकेतन दीक्षांत समारोह गगनेंद्र अवनींद्र पुरस्कार प्राप्त हुआ। Bendre की संपूर्ण कला यात्रा को तीन रूप में दृष्टिगत होते हैं। प्रारंभिक समय में चित्रों को वाश और ग्वाश तकनीक बनाए गए दृश्य चित्र हैं। बनारस, हरिद्वार, कश्मीर, इंदौर आदि स्थानों पर प्रवास के मध्य निर्मित किए गए। इन चित्रों की शैली फ्रेंच प्रभाववाद और जर्मन अभिव्यंजनावाद से प्रभावित है। इन चित्रों में प्रकृति का रोम रोम व मौन सौंदर्य भी श्वास लेता है, जिनमें वातावरण, प्रकाश, रंगों की ताजगी पकड़ अद्वितीय है। ये चित्र लगभग 1930 से 40 के मध्य हैं। 1945 ईस्वी में शांति निकेतन की यात्रा के पश्चात आपकी कला में परिवर्तन आया। इस समय आप टेम्परा पद्धति में रेखांकन का कुशल प्रयोग किया। इस समय आकारगत तथा रंगों के विविध प्रयोग के कारण आप चित्रों की घनवादी प्रवृत्ति विकसित हुई, जो 1950 ईस्वी तक मानवीय आकारों की स्टिल लाइफ और परिवर्तित होती। इस समय के चित्र भी दो भागों में विभक्त हैं, मानवाकृतियों से संबंधित तथा स्टिल लाइफ अंकन। इस समय तक आपने स्वयं को एक रंग साज के रूप में निर्मित किया, स्थापित किया। इस रंगों की नवीन समीकरण, सुविचारित सौंदर्य योजना, रोमांटिक अनुभूति अद्भुत है। जल रंग, पेस्टल रंग, तेल रंग, श्वेत श्याम रंगों के मिश्रण या अन्य कोई माध्यम, सभी में रंग आपके आत्मविश्वास के ज्वलंत प्रतीक का प्रतीक रूप में उपस्थित हुए हैं। आकारों को भी सरल स्पष्ट रूप में देखा है। मानवाकृतियां सौंदर्यपूर्ण किंतु स्पंदन रहित हैं। Bendre के अनुसार कला मूक संभाषण है, बल्कि कहें कि वह इससे भी अधिक है। कला स्वानुभवों को व्यक्त करने का साधन है, हालांकि बिल्कुल अपने ढंग का निराला।
जो भाषा की गड़बड़ी भरे अर्थों की उलझन से परे है। मैं इन दो ध्येयों को लक्ष्य कर पेंट करता हूँ। एक तो यह है कि दूसरों से संभाषण कर सकूँ, दूसरा यह है कि कला के माध्यम से स्वयं को व्यक्त कर सकूँ। इस समय बेंद्रे ने बिंदुवादी पद्धति में भी रंगों का प्रयोग किया, किंतु सोरा द्वारा स्थापित बिंदुवाद के सिद्धांतों का अनुसरण करके नहीं। चौड़े तुलिका गातों में टोन, रंग, टेक्सचर को प्राप्त करने के लिए बिंदुओं का प्रयोग किया। बेंद्रे ने 1960 ईस्वी के पश्चात अमूर्त अभिव्यंजनावाद प्रयोग किया। इस संबंध में रिचर्ड बोर्थोल्यूमो का कथन है कि अमूर्त कला के लिए चमत्कृत डिजाइन और चमत्कृत रंग में से किसी एक की समझ परमावश्यक है, किंतु बेंद्रे में दोनों की समझ नहीं थी। इसका कारण यह था कि बेंद्रे तकनीकी औपचारिकता में विश्वास नहीं करते थे। उन्नीस ईस्वी में बड़ोदरा से त्याग पत्र देकर आप मुंबई में स्थायी रूप से सृजन और निवास करने लगे। इस समय आपकी तकनीक व शैली उत्तरोत्तर विकसित होती गई, जिसे किसी वाद तक में सीमित नहीं किया जा सकता। आपके चित्र National Gallery of Modern Art और ललित कला अकादमी, नई दिल्ली, भारत कला भवन, Varanasi Academy of Fine Arts, Birla Academy of Art and Culture, Kolkata, Vadodara, Chennai, Bangalore Museum, Lalit Kala, Mysore, Salar Jung Museum, Hyderabad, Asia Institute, New York आदि स्थानों पर संग्रहित हैं। एन एस बेंद्रे के चित्रों को देखिए और आपने एन एस बेंद्रे के बारे में सुना, आपको कुछ समझ में आई होगी स्थितियाँ। ये एक अच्छे रंग साज थे। इन्होंने रंग को कई तरह से इस्तेमाल किया जो चित्रों में देखने लायक है। धन्यवाद। कल अपन के के हेब्बर।